माफिया अतीक अहमद अब भले ही इस दुनिया में ना हो, लेकिन उसके गुर्गों का आतंक कम होने का नाम नहीं ले रहा है। बीएसपी विधायक राजू पाल मर्डर केस की महिला गवाह रुखसाना के परिवार को एक बार फिर से अतीक के गुर्गों ने धमकी दी है। 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी है और साथ ही साथ रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी है। तो रुखसाना के भाई नूर अख्तर ने इस मामले में प्रयागराज के करेली थाने में एफआईआर दर्ज करा दी है। आ, पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है, लेकिन परिवार जो है वो डरा हुआ है, भयभीत है। उसे ऐसा लगता है कि उनके साथ कभी कोई अनहोनी हो सकती है। हमारे साथ रुखसाना भी हैं, उनके भाई और एफआईआर दर्ज कराने वाले नूर अख्तर भी हैं और साथ ही साथ रुखसाना के पति मोहम्मद सादिक भी हैं। सबसे पहले नूर अख्तर, आपसे जानना चाहते हैं, आ, किसने आपको घेरा था, कब घेरा था, किस तरीके की धमकी दी गई थी, क्या कुछ कहा गया था?
हम खेत में पानी लगाने जा रहे थे तो मुबारक और शराफत और गुड्डू उर्फ इसरत और ये अरबाज, ये चार लोग आए और गाली गलौज देने लगे, हमें मारा पीटा भी। और उसके बाद जो है पचास लाख रुपए बोले कि हमको चाहिए, हमारा मकान गिर गया है और नहीं तो हम जान से मार देंगे, और जाके अपने बहन से रुखसाना से बोल देना और अपने बांधोई सादिक से भी बोल देना कि पचास लाख रुपए का इंतज़ाम करें और नहीं एक एक करके तुम लोग मारे जाओगे इसी तरह।
रंगदारी मांगी आप लोगों से 50 लाख रुपए।
पचास लाख रुपए मांगे रंगदारी।
ये कौन लोग हैं जो है, किसके आदमी हैं, किसके गुर्गे हैं?
ये अतीक के आदमी हैं सब, ये सब जितने हैं, और उसी पे उसका मकान भी गिरा हुआ है और उसी पे उस वो अपना मकान फिर खड़ा कर लिया है। करैली थाने का ये हिस्ट्री सीटर भी है।
तो उसके बाद से डरे हुए हैं आप लोग?
हाँ बिल्कुल डरे हुए हैं हम लोग, एकदम डरे हुए हैं।
तो आप किसी मामले में गवाह भी हैं, वो मामला क्या था?
मामला हमारे बहन के घर पे गोली चलाई थी, हमारे बहन के ऊपर गोली चलाई थी, वो बाल बाल बच गई किसी तरह जान बचा के, और उसमें हम गवाह हैं और कह रहा है कि गवाही तुम दोगे तुमको भी मार दिया जाएगा इसी तरह।
तो गवाही से भी आपको रोका जा रहा है?
हाँ, गवाही से भी रोका जा रहा है।
तो देखिए, रुखसाना जो कि राजू पाल मर्डर केस में बहुत अहम गवाह हैं, इनके ऊपर जानलेवा हमला भी हुआ है, ये भी हमारे साथ हैं, इनसे बात कर लेते हैं। बताइए ये कौन लोग हैं और क्यों लगातार धमकी दे रहे हैं आप लोगों को?
ये सब अतीक के लोग हैं, वो दुनिया में तो नहीं है, बहुत आदमी उनके हैं अभी अभी उनके गुर्गा बहुत हैं। और ये अतीक का एक गुर्गा बहुत खास है, ये ज़मीन का अतीक का देखता है, उसका काम करता है, काम कर कर पैसा सामरवती भिजवाता है, सब जेल मिलने जाता है और सब अब तो चले गए, अब कहाँ वो भिजवाएगा, मगर सब उनके अभी ये रेख देख में उनको बहुत वो है कि जैसे भाई चले गए तो सब ये है। और उमेश पाल के घटना हो गई, हम लोगन फाई आर डर के मारा घर से निकले नहीं। एक दिन भाई को थाने भेजा कि चले जाओ, वो थाने गए तो कहें जाओ लिख जाएगा, फिर वही घटना हो गई, हमने तहरीर दे नहीं पाए।
तो अब हम लिखा रहे हैं। आई बार बार हमारे पूरे परिवार का कि अब वो गवाही दे है और फिर हमारे में तुम्हार भाई गवाही दे हैं जो उन घर पर गोली चला रहा, हम कुल जने का मार डाऊ। भाई तो चले गए मगर अब सब जिंदा हैं।
तो अतीक के नाम पर अब भी धमकाया जा रहा है,
हाँ हाँ बिल्कुल धमकाया जा रहा।
क्या कहा जाता है?
हाँ बस हम सब कोनो का मार डाऊ, बस तुम देखी थी हियाँ गवाही दे हैं, तुम्हार भाई तुम्हारे में गवाही दे हैं, देखी थी कैसे देते। हम लोगन डर के मारा कहाँ जाई। बस यही योगी जी से है कि हमार सबके सुरक्षा करें और पुलिस अधिकारी जो कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हम उनसे बहुत खुश हैं और योगी से भी हम बहुत खुश हैं।
तो मुख्यमंत्री योगी जी से क्या गुहार लगाना चाहती हैं आप?
बस यही गुहार लगाना चाहिए कि हमारे जान माल हमारे भाई के सुरक्षा करें कि कोई घटना होने ना पाए उमेश पाल के तरह।
किससे गुहार लगा रही हैं?
बस योगी जी से।
योगी जी से।
हाँ बहुत डर है।
तो आप लोगों को डर है अभी भी?
एक एक गनर दिए हैं, अगर एक ठो गनर कहीं लेके जाएं, जब दो दो गनर मारे गए तो एक गनर के क्या है। हाँ भाई उनके भी तो जीव है। इतने बड़े गवाह में हम हैं, कहीं जाए तो कोई मार डाले तो भाई डर तो बहुत है हमका।
क्या चाहती हैं अपनी सुरक्षा को लेकर?
हाँ हम भी सोचते हैं कि हमारा सुरक्षा हो, हमारे पति को सुरक्षा और बढ़ाई जाए, हमारे भाई को बढ़ाई जाए। नहीं यही तरह वो किसान आदमी है, बिमरहे आदमी, कोई चार लाठी मारे, गोली बंदूक से मार दे तो हम का करबे, कहीं हमारे बहनी के वजह से हम का ये सब हुआ करत है, तो बहुत डरे हुए हैं सब।
बिल्कुल, रुखसाना के पति मोहम्मद सादिक भी हमारे साथ हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। बताइए, जो घटनाक्रम हुआ तो क्या लगता है कि अतीक अहमद नहीं है लेकिन उसके गुर्गे अब भी जो है वो अपना टेरर कायम किए हुए हैं?
जी हाँ, ये जो उसके ये गुर्गा है मुबारक, उनका बहुत ही ख़ास गुर्गा है और ये शुरू से उनके लिए ही काम करता है कि जैसा कि अभी हमारी पत्नी ने बताया कि उनके ही इशारों पर अभी चार पाँच साल पहले हमारे दरवाजे पर चढ़ करके जानलेवा हमला हुआ था हमारे पत्नी पर। तो उस मुकदमे में भी ये इनके भाई नूर अख्तर चश्मदीद गवाह हैं और ये अभी कुछ दिन पहले जो है जा रहे थे पानी लगाने अपने खेत में और वहाँ जो है इनको रोक करके बुरी तरह से मारा पीटा गया और ये कहा गया कि तुझे छोड़ इसलिए रहे हैं कि तू अब जा और अपनी बहन और बहनोई से ये कह दे कि जो मेरा मकान तुम लोगों की वजह से पुलिस ने तोड़वा दिया है, ध्वस्तीकरण करा दिया है, तो अब वो पैसा की भरपाई तुम तीनों, तुम्हारी बहन, बहनोई और तुम, इसकी भरपाई तुम लोग करोगे। पैसे का इंतजाम करके 50 लाख रुपए मुझे दो, अन्यथा जो है तुम और तुम्हारे बहनोई, बहन, सारे लोग बारी बारी से मारे जाओगे।
ये कौन लोग हैं, किसके आदमी हैं?
ये अतीक गैंग के लोग हैं और हमें तो ऐसा लगता है कि फिर से ये साम्राज्य खड़ा खड़ा करना चाहते हैं कि अब भाई इस दुनिया में नहीं रहे तो कोई तो भाई बने। तो इनका कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसा लगता है पीछे से कर रहा है, तो ये खड़े होने
ये ये आप बताइए, मुख्यमंत्री योगी जी से क्या गुहार लगाना चाहते
कि हमारी सुरक्षा सुरक्षा करें।
हमारी सुरक्षा करें, कुछ सुरक्षा दें हम लोग को, ताकि हम लोग खेती बाड़ी वाले किसान आदमी हैं, इनको कहाँ पाएंगे 50 लाख रुपए देंगे, इनको जेल ओल भेजें तो सही है। यही सब है मांग, और क्या योगी जी से। और योगी जी की सरकार हमेशा बनी रहे, हम तो यही दुआ करेंगे योगी जी से।
तो बिल्कुल, बीएसपी विधायक राजू पाल मर्डर केस की गवाह रुखसाना और उनका पूरा परिवार काफ़ी डरा हुआ है और इन परिवार ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से सुरक्षा को लेकर गुहार लगाई है और साथ ही साथ ये भी कहा है कि अगर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए तो उनके साथ कभी भी कोई भी अनहोनी हो सकती है। कैमरामैन अनुराग द्विवेदी के साथ मोहम्मद मोइन, ABP नेटवर्क, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।